दोस्तों, अगर आपका अकाउंट bank of baroda में है तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकल कर आ रही है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे bank of baroda के डिजिटल रुपीज़ में registration start हो गया है। अब जो है bank of baroda के डिजिटल रुपीज़ में एक नया registration कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा कि आप bank of baroda के डिजिटल रुपीज़ में एक नया registration कैसे कर सकते हैं और आपको कैसे मनी को ऐड करना है, और जो आप मनी ऐड करेंगे फिर से आप उसी बैंक में आप कैसे वापस ला सकते हैं, यानी कि ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद है लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपको प्ले स्टोर पे ओपन कर लेना है और उसमें आपको टाइप करना है bank of baroda digital rupee, तो आपके सामने यह एप्लीकेशन आ जाएगा। इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे मैंने इंस्टॉल कर लिया हूँ तो मैं इसको यहीं से ओपन कर दे रहा हूँ। ओपन करने के बाद में आपके सामने इस तरह की स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। आपको यहाँ पे इंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आपको कुछ परमिशन मांगेंगे, आपको अलाउ कर देना है, अलाउ अलाउ। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का टर्म एंड कंडीशन आ जाएगी। आपको नीचे स्क्रॉल कर देना है और आपको यहाँ पे एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ पर स्टार्ट registration इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे सिम सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आपके बैंक अकाउंट के साथ में जो भी सिम लगा है वह सिम आपके इसी फ़ोन में होना चाहिए, तभी आप जो है registration कर सकते हैं। जैसे मेरे बैंक अकाउंट में यही सिम लगा है और यही सिम हमारे इस फ़ोन में है, तो मैं यहाँ पे सिम को सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देना जो आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है। तो मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देता हूँ। यहाँ पे वेरीफाई सिम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद में यहाँ पे वेरीफाई सिम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पे वेरीफाइड सक्सेसफुल हो गया है। यहाँ पे कुछ समय वेट करूँगा और आप यहाँ पे देख सकते हैं your SIM card has been successful verified. Continue वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपको इस एप्लीकेशन में एक लॉक लगाना है, यानी कि आप पिन लगा सकते हैं, पैटर्न लगा सकते हैं या फिंगरप्रिंट लगा सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे फिंगरप्रिंट लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पे सेट ऐप पिन इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ से मैं अपने फ़ोन में बायोमेट्रिक लगा लेता हूँ, फिंगरप्रिंट। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम इंटर कर देना, जो आपके बैंक अकाउंट में नाम है वही नेम आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। तो मैं यहाँ पे अपना नेम इंटर कर दे रहा हूँ। यहाँ पर नेम इंटर करने के बाद में यहाँ पे मैं कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। उसके बाद आपके सामने फिर से यही स्क्रीन आ जाएगी। आपको यहाँ पे फिर से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्स डिजिट का एक वॉलेट पिन क्रिएट करना होगा, बनाना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे दोनों में वॉलेट पिन एक सिक्स डिजिट का बना लेता हूँ। यहाँ पर दोनों में सिक्स डिजिट का वॉलेट पिन बनाने के बाद में आपको यहाँ पे नीचे राइट डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं your wallet pin has been set successfully हो गया है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएंगी, link bank of Baroda account आपको यहाँ पे टिक है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका नाम, आपके वॉलेट का एड्रेस और आपका मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको इस पर टिक करना है और आपको यहाँ पे सेलेक्ट this bank account इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको केवाईसी वेरिफिकेशन करना होगा, जिसमें आपको कार्ड का डिटेल्स फिल करनी होगी, जिसमें आपके अपने डेबिट कार्ड का लास्ट का सी डी आपको यहाँ पे इंटर करना है और यहाँ पे मंथ और एक्सपायरी ईयर इंटर कर देनी है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपने एटीएम कार्ड का लास्ट का सी डी इंटर करूँगा। यहाँ पे एक्सपायरी मंथ ईयर इंटर कर देता हूँ। यहाँ पर डेबिट कार्ड का डिटेल्स फिल करने के बाद में आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं बैंक ऑफ बड़ौदा के डिजिटल रुपीज़ के वॉलेट में सक्सेसफुल रजिस्टर हो गया हूँ। उसके बाद आपके सामने इस तरह की स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। जैसे आप यहाँ से आप पैसे को सेंड कर सकते हैं, यहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से आप अपने वॉलेट में पैसा ऐड कर सकते हैं, यहाँ से आप रिडीम कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे पैसे को ऐड करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैं लोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा वॉलेट पे। तो आपके सामने जैसे आपके पास फिजिकल नोट होती है उसी तरह आपको नोट यहाँ पे सारे देखने को मिल जाएंगे, लेकिन यह डिजिटल रुपीज़ आपको देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे दो की नोट है, यहाँ पे पाँच की है, दस की है, बीस की है, पचास की है, सौ की है, दो सौ की है, पाँच सौ की है और यहाँ पे दो हज़ार की है। तो आपके सामने ये सारी डिजिटली नोट आपको देखने को मिल जाएगी, यानी डिजिटल रुपए। अगर आप अपने वॉलेट में ऐड करना चाहते हैं तो आपको ऊपर स्वाइप करना है। जैसे यहाँ पे दो रुपये हमने ऐड कर दिया हूँ, यहाँ पे पाँच रुपये ऐड कर दिया हूँ, यहाँ पे दस रुपये और यहाँ पे बीस रुपये ऐड कर दिया हूँ। उसके बाद अगर आप कोइन ऐड करना चाहते हैं तो आप कोइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आप पचास पैसे की कोइन है इसको आप ऐड कर दीजिए और यहाँ पे एक रुपये की कोइन है इसको अगर आप ऐड कर देंगे। अगर मान लो कि आपको आपको पचास पैसा यहाँ से निकालना है वापस, तो आप नीचे स्वाइप करेंगे तो यहाँ से पचास पैसा हट जाएगा। इसको आपको लोड करना है तो आपको यहाँ पे लोड डिजिटल रुपीज़ इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आपको यूपीआई अदर अकाउंट इसके ऊपर आप टिक करेंगे। यहाँ पे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो पैसा आपने लोड किया है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा पूरा। उसके बाद आपको यहाँ पे लोड डिजिटल रुपीज़ इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आप जो है किस माध्यम से पैसा लोड करना चाहते हैं, पेटीएम या हमारे केस में फ़ोनपे भीम है, तो मैं यहाँ पे पेटीएम को सिलेक्ट करूँगा। तो यह रिडायरेक्ट कर देगा हमको पेटीएम में। तो चलिए मैं पेटीएम में बायोमेट्रिक्स में अनलॉक हो जाता हूँ। तो हमको यहाँ पे अड़तीस रुपये जो है अपने बैंक ऑफ बड़ौदा के डिजिटल रुपीज़ में लोड करना है। तो यहाँ पर हमारा पेटीएम में हमारा बैंक ऑफ बड़ौदा का यूपीआई बना हुआ है। तो मैं यहाँ पे पे सिक्योरली इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा का यूपीआई पिन यहाँ पे इंटर कर दे रहा हूँ। यूपीआई पिन इंटर करने के बाद में राइट डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ कुछ सेकंड वेट करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं पैड सक्सेसफुल हो गया। उसके बाद यह रिडायरेक्ट कर देगा हमको बैंक ऑफ बड़ौदा के ई करेंसी वॉलेट में। तो यहाँ पे लोड फेल्ड हो गया, कुछ टेक्निकल इशू की वजह से यह लोड नहीं हो पा रहा है। तो मैंने एक दो बार और ट्राई किया तो ये लोड नहीं लिया, तो मैं यहाँ पे इसको बैक कर देता हूँ और उसके बाद मैं आगे का प्रोसेस आपको बताता हूँ। जैसे कि मान लो कि आपने यहाँ पे पैसा जो लोड कर लिया है, तो आप यहाँ पे करंट में आप बैलेंस आप देख सकते हैं कि कितना पैसा आपने लोड किया है। तो अभी यहाँ पे जीरो दिखाई दे रहा है। अगर आप चाहे तो किसी को अगर आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, भेजना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे यहाँ पर हमारे वॉलेट में तो अभी पैसा नहीं है, तो इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो सेंट वाले पे तो आपके सामने यहाँ पे मोबाइल नंबर और क्यूआर कोड स्कैन करने का ऑप्शन आएगा। वहाँ से आप पैसा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं पिन वगैरह डाल के। और अगर आप अपने वॉलेट में पैसा मंगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आप किसी को आप क्यूआर कोड भेज सकते हैं अपने पैसा को माने मंगाने के लिए। यहाँ से आप जो पैसा आप यहाँ पे लोड करेंगे उस पैसा का आप रिडीम करके उसी बैंक अकाउंट में फिर से वापस मंगा सकते हैं, वापस चला जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पे रिसेंटली ट्रांजेक्शन अड़तीस रुपये का जो फेल्ड हो गया है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको प्रोफाइल वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे प्रोफाइल वाले पे तो आपका यहाँ पे एक क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा। उसके बाद अगर आप चाहें तो यहाँ से अबाउट वॉलेट, अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपका वॉलेट का एड्रेस आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर है एक्टिवेट मोबाइल नंबर, अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो अगर आप किसी से पेमेंट मंगाना चाहते हैं, रिसीव करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको आई कंफर्म वाले पे टिक करेंगे, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल नंबर लिंकिंग सक्सेसफुली, यानी कि आप इस मोबाइल नंबर से किसी से डिजिटल रुपीस आप यहाँ से मंगवा सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप इस तरह से इस अपने मोबाइल नंबर को यहाँ से लिंक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, जो भी आप ट्रांजैक्शन करेंगे हिस्ट्री उसकी आप यहाँ से पूरे देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे अड़तीस रुपये फेल हो गया, यहाँ पे दिखाई देगा। उसके बाद बैक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे पिन सेटिंग, इसके ऊपर अगर आप क्लिक करते हैं तो अगर आप अपना पिन भी भूल गए हैं तो यहाँ से अपने पिन को फॉरगेट कर सकते हैं।
और उसके बाद यहाँ पे डी रजिस्टर वॉलेट, अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा के डिजिटल ई रुपीज़ में डी रजिस्टर करना चाहते हैं तो आप यहाँ से डी रजिस्टर करेंगे। डी रजिस्टर करने के लिए आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। तो जैसे हमारे वॉलेट में एक भी रुपया नहीं है जो कि फेल्ड हो गया, मैंने आपको दिखाया हूँ, और जो भी आपका वॉलेट में बैलेंस रहेगा आपके इसी अकाउंट में वापस चला जाएगा। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं डी रजिस्टर करने के बाद रिडीम करने के बाद में आपके प्राइमरी बैंक अकाउंट में वापस चला जाएगा। डी रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपने वॉलेट का जो पिन अभी आपने बनाया है वो पिन आप डालेंगे तो आप जो है बैंक ऑफ बड़ौदा के डिजिटल ई रुपीज़ में आप डी रजिस्टर हो जाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपने बैंक ऑफ बड़ौदा के डिजिटल ई रुपीज़ में रजिस्टर कर सकते हैं और आप इसी तरह इसको यूज कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कीजिए। अपने।